अगर आप मेरे चानल पर नई है तो सब्सक्राइब करना मद भूलना और अगर आप मेरे वीडियो अलड़ी देखते हैं तो थैंक्स पर वाचिंग और आज हम एक नई चीज ट्राइब करने वाले हैं जहां मैं एक देनिम जीन्स को एक स्कुर्ट में कनवर्ट करूंगी यह यह पॉपिलर ट्राइब है जो मैंने बहुत लगों को करते हुए देखा है और अब मैं एक रेकिलर जीन्स को यूज करके उसे कनवर्ट करूंगी एक स्कुर्ट में लेट सी आगे क्या होगा क्या मिस ट्रिंक से कर पाती हो या मुझे इस में दिकत होने वाली है यह मुझे बिल्कुल भी फिट नहीं होती है यह बहुत जादा कमर के एरिया से लूज है मैं इसको यहां से क्रॉप करूंगे अपने नी एरिया से मैंने इसको फ्लाट ले करा है अपने बैट पे और मैंने एक बहुत ही प्यारा लेस लिया है अपने पास की ही शॉप से आप पे ऐसा कोई ले सकते हो उस लेस को मैजर आउट करके मैं अपनी जीन्स को हाफ फोल्ड करूंगी और जहां तक मेरी लेस जो मुझे मेरी डिजायड लेंथ है वहां पे मैं एक लाइन ड्रॉव करके उसको वहां से कट कर लूंगी शाप सिजर्स लेते हुए मैंने दोनों लेक्स को बराबर कट कर लिया इसको हाफ ले इसले करा कि दोनों लेक्स बराबर हूँ नेक्स्ट टैप यह होगा कि हम इसकी जो इनर सीम है उसको रिप करेंगे उस सीम को रिप करने के बाद हम एक ऐसी पिन लेकर या फिर एक सीम रिपर को लेकर इस सीम को अंदर अंदर से निकालेंगे उसके बाद हम साइड में पहला स्टैप होगा कि हम लेस को अटाच करें मैं इसको अपनी स्कुर्ट के दोनों साइड पर अटाच करने वाली हूँ आप इसे हैंड सो भी कर सकते हो इसको लगाने के लिए ग्ल्यू का यूज भी कर सकते हो मैंने अपनी मॉम की हेल्प लेके इसको स्यूइंग मशीन से अप्लाई करा कि जादा स्ट्रॉंगली अप्लाई हो हमने डबल स्टिच करा इस पर सेम गोल्स पर नेक्स साइड सेम प्रोसीजर से हमने इसको भी वहां पर अटाच कर दिया इसको मैंने इंसाइड आउट लेकर रखाया है अब मैं इसको सेंटर से पिक करके कुछ इस तरीके से फ्लैट ले करूंगी अब मैं इस पर कुछ रफ लाइन्स ड्रॉग करूंगी दोनों एंड्स पर ताकि मुझे एक रफ आइडिया मिल जाए कि मुझे कहां पर सोइन करनी है इन्ही लाइन्स को फॉलो करते हुए हम इस स्कॉर्ट को स्टिच करेंगे इसको दोनों साइट से स्टिच करने के बाद मैंने एंड में एक इसकी बैक में मैंने एक बैक स्लिट दिया है जिससे मुझे चलने फिरने में काफी आसानी हो इसको अंदर फोल्ड करते हुए हम इसको भी स्टिच कर लेंगे क्योंकि अगर रफ एज़िस को ओपन छोड़ेंगे तो हमारी स्कॉर्ट बहुत जल्दी उधर जाएगी इसको डबल फोल्ड करते हुए ऐसे हम उसको फिक्स कर देंगे तरीके सचे स्कॉर्ट के एंड में सारे एज़िस हैं उनको भी हम ऐसे ही फोल्ड करके स्टिच कर देंगे मैंने हाफ इंच स्टिच कर आया है उसके बाद मेरी स्कॉर्ट कुछ ऐसे दिख रही है यह लेज कितना पॉफेक्ली अटाच हुआ स्कॉर्ट पे और पीचे से यह बैक स्टिच भी कितना सही लग रहा है यह तव इनको करेंगे लुट पीचे से यह बाक स्टिच को यह से लिए ज़िए निम डेने पीच गर के स्कॉर्ट आट प्र आट पीचिश गेश्ग अठीश एटो आट पीचा सब्सक्राइं झाल झाल